Hello kids, welcome to Learnify School. How are you all doing today? I hope you are all doing well. Students, आज हम क्लास तीन की इंग्लिश बुक के unit two, chapter four, Out in the Garden को पढ़ेंगे और समझेंगे। Out in the Garden मतलब बाहर बगीचे में। यह कविता बगीचे में बच्चों के मजेदार खेलों के बारे में है जो वे एक अच्छे दिन पर करते हैं। बच्चे गेंद से खेलते हैं, पतंग उड़ाते हैं और अपने दोस्तों के साथ मस्ती करते हैं। यह कविता बाहर खेलते समय की खुशी और उत्तेजना को दर्शाती है। आइए हम इसे विस्तार से समझते हैं। Out in the Garden, बाहर बगीचे में। आउट का मतलब होता है बाहर। ईच फाइन डे, हर एक अच्छे दिन। फाइन डे का मतलब होता है अच्छा दिन। विथ माय बॉल, मेरी गेंद के साथ। I like to play, मुझे खेलना पसंद है। I bounce my ball, मैं अपनी गेंद को उछालता हूँ। बाउंस का मतलब होता है उछालना। I throw my ball, मैं अपनी गेंद को फेंकता हूँ। थ्रो का मतलब होता है फेंकना। I catch my ball, मैं अपनी गेंद को पकड़ता हूँ। कैच का मतलब होता है पकड़ना। ऑन ईच फाइन डे, हर एक अच्छे दिन। Out in the Garden, बाहर बगीचे में। ईच फाइन डे, हर एक अच्छे दिन। विथ माय काइट, मेरी पतंग के साथ। I like to play, मुझे खेलना पसंद है। I tug my kite, मैं अपनी पतंग को खींचता हूँ। टग का मतलब होता है खींचना। I pull my kite, मैं अपनी पतंग को खींचता हूँ। I fly my kite, मैं अपनी पतंग को उड़ाता हूँ। फ्लाई का मतलब होता है उड़ाना। ऑन ईच फाइन डे, हर एक अच्छे दिन। Out in the Garden, बाहर बगीचे में। ईच फाइन डे, हर एक अच्छे दिन। विथ माय फ्रेंड्स, अपने दोस्तों के साथ। I like to play, मुझे खेलना पसंद है। We run and skip, हम दौड़ते हैं और कूदते हैं। रन का मतलब होता है दौड़ना, स्किप का मतलब होता है कूदना। We jump and sway, हम उछलते हैं और झूमते हैं। जंप का मतलब होता है उछलना, स्वे का मतलब होता है झूमना। We slide and swing, हम फिसलते हैं और झूला झूलते हैं। स्लाइड का मतलब होता है फिसलना, स्विंग का मतलब होता है झूला झूलना। ऑन ईच फाइन डे, हर एक अच्छे दिन। इस कविता में बच्चे बगीचे में हर एक अच्छे दिन पर खेलने की बात कर रहे हैं। वे गेंद उछालते हैं, पतंग उड़ाते हैं और दोस्तों के साथ मिलकर दौड़ते, कूदते, फिसलते और झूला झूलते हैं। यह कविता हमें बाहर खेलकर आनंद लेने का संदेश देती है। अब हम कुछ न्यू वर्ड्स सीखेंगे। B O U N C E bounce, bounce का मतलब होता है उछालना। T H R O W throw, throw का मतलब होता है फेंकना। S L I D E slide, slide का मतलब होता है फिसलना। S W A Y sway, sway का मतलब होता है झूमना। अब हम पूरी पोएम को एक बार फिर से पढ़ते हैं। OutInTheGarden. Each fine day. With my ball, I like to play. I bounce my ball. I throw my ball. I catch my ball. On each fine day. OutInTheGarden. Each fine day. With my kite, I like to play. I tug my kite. I pull my kite. I fly my kite. On each fine day. OutInTheGarden. Each fine day. With my friends, I like to play. We run and skip. We jump and sway. We slide and swing. On each fine day. Great job kids. अब हमने कविता को अच्छे से समझ लिया है। इस चैप्टर के एक्सरसाइज MCQ और Revision वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। I hope you enjoyed the poem and the activities. That's all for today. See you in the next class. Bye.